नमस्कार friends, support India development programme में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मस्त होंगे, अपने लाइफ में व्यस्त होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं बताने वाला हूं कि कोई भी आपसे पूछता है कि दो सौ पचहत्तर रुपया में हमें क्या मिलेगा, क्या लाभ मिलेगा, तो फ्रेंड्स आपको मैं बताना चाहूँगा कि support India development programme 275 में आपको सबसे पहले तो आपको एक सरकार ने सर्टिफिकेट देता है, ठीक है, जो उस सर्टिफिकेट से आप बहुत कुछ यहाँ फ़ायदा ले सकते हैं। वो क्या-क्या फ़ायदा होगा मैं आपको बताऊंगा क्या फ़ायदा होगा। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि Aeroponic agriculture और हाइड्रोपोनिक agriculture में सरकार के द्वारा पाँच पाँच फ़ायदा दे रही है, समझ गए। हमारे साथ राज्य सरकार और केंद्र सरकार भी सपोर्ट कर रहा है। तो पाँच पाँच क्या हमें फ़ायदा दे रही है वो भी मैं बताऊंगा, और, और भी फ़ायदा है जो वर्कर हैं। सपोज कीजिए कि आपने 275 से रजिस्ट्रेशन करवाए और अगर इसमें आप काम करते हैं तो सेम आपका डुप्लीकेट करना है। 275 से जिस तरह से आपने रजिस्ट्रेशन किए हैं उसी तरह से अगर आप लोगों को भी अपने फ्रेंड्स अपने गांव ग्राम में अगर ये पहुंचाते हैं कि support India development programme में एरोपोनिक और हाइड्रोपोनिक का एक सेटअप आया हुआ है, उसमें आप बहुत बढ़िया सब्जी उगाकर अपने सेहत को और अपने बिजनेस को बढ़ावा दे सकते हैं। तो उसमें क्या होगा, आपने डायरेक्ट में जितने भी स्पॉन्सर करेंगे, पहला फ़ायदा देखिएगा, आप जितने भी स्पॉन्सर करेंगे उससे आपको एक स्पॉन्सर से आपको पच्चीस रुपया आने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, एक स्पॉन्सर से आपको पच्चीस रुपया आने वाला है। और वही स्पॉन्सर जो आपने किए हैं, अगर वो किसी और को स्पॉन्सर करता है तो उससे आपको एक रुपया आने वाला है। यानी कि आप जितने भी डायरेक्ट करेंगे उससे आपको पच्चीस रुपया आएगा और वो जितने भी करेंगे उससे आपको एक रुपया आएगा। तो ये तो फ़ायदा हो गया किसके लिए, वर्कर के लिए। लेकिन जो वर्क नहीं करेंगे उनके लिए क्या फ़ायदा है वो भी मैं बताऊंगा। लेकिन वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना है फ्रेंड्स, ताकि जो भी मैसेज मिले और मैं जो वीडियो बनाऊं वो आप तक पहुंच जाए।
पहला फ़ायदा तो मैं बता दिया। अभी जो सरकार के द्वारा जो चलाया जा रहा है, जो आपको ये सर्टिफिकेट बनेगा, उससे जो आपको मिलेगा, वो फ़ायदा मैं बताने वाला हूँ। जो पांच फ़ायदा मैं बताया था, वो क्या क्या है फ़ायदा? पहला फ़ायदा है श्रम विभाग, दूसरा है कौशल विभाग, तीसरा है कृषि विभाग, चौथा है उद्यान विभाग और पांचवा है आयुष मंत्रालय विभाग। यह पांच प्रकार के विभाग Aeroponic agriculture से कैसे हो गया, ये भी सोचने वाली बात है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, श्रम विभाग जो है उससे आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, कौशल विभाग से आपको क्या फ़ायदा मिलने वाला है, कृषि विभाग से उससे क्या फ़ायदा मिलने वाला है, और उद्यान विभाग से उससे क्या फ़ायदा मिलने वाला है, आयुष मंत्रालय विभाग से उससे क्या फ़ायदा मिलने वाला है। तो ये फ़ायदा मैं आपको बताऊंगा। श्रम विभाग का मैं पिछला वीडियो में बता चुका हूँ, जो आप देख के उसमें समझ सकते हैं कि श्रम विभाग से आपको कई तरह के फ़ायदे मिल सकते हैं अगर आपके घर में बच्चे हैं तो। मैं आपको बताता हूँ कौशल विभाग। कौशल विभाग से आपको क्या करना है कि हमें जो है निःशुल्क प्रशिक्षण देगा सरकार के तरफ से। जो भी हमारा संस्था में जो भी योजना आएगा वो हमें निःशुल्क प्रशिक्षण मिलेगा, हमसे कोई पैसा नहीं लिया जाएगा। जो हमने वन टाइम एक बार जो हमने 275 दे दिया, हमारा जो कार्ड बन गया है, जो सर्टिफिकेट वो बन गया, वही हमारा हमेशा के लिए वो हमारा एक मान के चलिए वो आपका आई कार्ड हो गया, जो आपको हर चीज़ में आपको वो दिखाना है और आप हर चीज़ में यहाँ पे शामिल हो सकते हैं। ठीक है। उसके बाद जैसे आपको कृषि विभाग में आप जाइए तो कृषि विभाग में जाइएगा तो आपको लोन की आवश्यकता होगी। जैसे आपको खेती करना है, चाहे एरोपोनिक का कीजिए, हाइड्रोपोनिक का कीजिए, जिसका भी आपको खेती करना है तो आपको लोन प्रोवाइड हमारी संस्था करवाएगी। आपको सिर्फ वो बिजनेस करना है, आपको खेती करना है कि हम इतना का खेती कर सकते हैं। जैसे सपोज that आपने दस हज़ार हो गया, पचास हज़ार हो गया, इस तरह का अगर आप खेती करेंगे तो आपको जो है सब्सिडी के मुताबिक आपको जो है वहाँ पे लोन प्रोवाइड कराएगी। यहाँ पे सब्सिडी लोन आपको मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, सब्सिडी लोन तो आप लोग को पता ही होगा कि वहाँ पे आपको कुछ माफ़ किया जाएगा सरकार के तरफ से। तो ये लोन है, तो ये कृषि विभाग की तरफ से आपको ये मिलेगा।